दोस्तों, आज़ादी के बाद किसी मुल्क को यह लगा भी नहीं था कि भारत जैसा देश कभी खड़ा भी हो पाएगा, कभी ये देश एक मजबूत राष्ट्र बन भी पाएगा। ऐसे में इस देश का अंतरिक्ष में पहुंचना, चांद को छूना, मंगल को छूना, ये वास्तव में ऐसी बातें थी जिसकी कल्पना इस संसार के किसी मुल्क ने कभी की भी नहीं होगी, लेकिन भारत ने वह सब कुछ कर दिखाया। दोस्तों, कारगिल युद्ध के समय जब भारत ने अमेरिका से यह कहा था कि वह पाकिस्तानी सेना की लोकेशन जीपीएस के माध्यम से देखना चाहता है, तो पाकिस्तान ने इनकार, अमेरिका ने इनकार कर दिया था। लेकिन वही अमेरिका, उसी अमेरिका की अंतरिक्ष एजेंसी नासा अब इसरो के साथ मिल करके एक मिशन बना रही है जिसका नाम है NISAR. दोस्तों, ये जो NISAR दोस्तों ये जो nisar mission है यह नासा और इसरो इन दोनों के द्वारा ही तैयार किया गया है और ये मिशन अंतरिक्ष में जाकर भारत में होने वाले छोटे से छोटे परिवर्तन की जानकारी हमें दे पाएगा। ये खबर इस समय न्यूज में है क्योंकि 8 तारीख को बुधवार यानी कि वेडनेसडे को ही नासा ने ये जो NASA ISRO synthetic aperture radar है, NISAR का पूरा नाम एन से नासा, आई से इसरो, एस से सिंथेटिक, ए से अपार्चर और आर से रेडार। ये जो NASA ISRO synthetic aperture radar है इसे कैलिफोर्निया से भारत भेजा। आप देख सकते हैं कि अमेरिका ने इसे अपने एयर फोर्स सी सेवनटीन जो आपके सामने फोटो है, इस प्लेन में इस लगभग इतने भारी स्पेसक्राफ्ट को, इतने भारी सैटेलाइट को भारत भेजा। भारत में बेंगलुरु की धरती पर यह सैटेलाइट उतरा। दोस्तों, 2800 किलोग्राम का ये जो सैटेलाइट है वास्तव में इसमें दो बैंड हैं। दोस्तों, इसमें एक एल बैंड है और एक एस बैंड है। इन दोनों की सहायता से ये जो NISAR है ये बहुत ही अच्छी तरीके से इमेजिंग कर पाएगा पृथ्वी की। दोस्तों, यूएस और भारत ने एक पार्टनरशिप एग्रीमेंट साइन किया था 2014, जिसके अंतर्गत इस NISAR satellite को बनाया गया है। दोस्तों, यहाँ पर हम आम लोग यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें नहीं समझते हैं, लेकिन आपको मैं एक छोटी सी बात बताती हूँ कि रेडार का मतलब होता है कि भाई वहां से ऐसी रेडिएशन किरणें जाएंगी, परावर्तित होकर वापस आएंगी और तस्वीर बनेगी। सो, इस रेडार में एल बैंड और एस बैंड दोनों ही तरीके के सिंथेटिक रेड, इस सैटेलाइट में एल बैंड और एस बैंड दोनों ही तरीके के जो सिंथेटिक रेडार हैं शामिल हैं। एल बैंड रेडार नासा ने बनाया, एस बैंड वाला इसरो ने बनाया, दोनों को इंटीग्रेट किया गया है और अब जीएसएलवी के द्वारा इसे लॉन्च किया जाएगा। NISAR एक ऐसा पहला सैटेलाइट है जिसमें एल बैंड और एस बैंड दोनों ही फ्रीक्वेंसी के जो रेडार है ये यहाँ पर शामिल है।
दोस्तों, ये जो NASA ISRO synthetic aperture radar है, ये 12 दिनों में पूरी पृथ्वी की एक तस्वीर ले पाएगा। मतलब 12 दिन में एक बार ये पूरी पृथ्वी की एक तस्वीर ले लेगा। दोस्तों, ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि एक बार जब ये हमारे भारत के सतीश धवन स्पेस सेंटर से लॉन्च हो जाएगा, इसरो का कहना है कि इसे 2024 में लॉन्च किया जाएगा, तब ये हमारी पृथ्वी की सतह पर होने वाले छोटे से छोटे परिवर्तनों की जानकारी हमें दे पाएगा। दोस्तों, इसके माध्यम से हमें प्राकृतिक आपदाओं के बारे में पहले से एक पूर्वानुमान लग जाएगा कि भाई ज्वालामुखी फटने वाला है या भूकंप आने वाला है या भूस्खलन आने वाला है। दोस्तों, ये हमें जानकारी देगा ग्लेशियर्स के बारे में, हिमनदों के बारे में। जैसे उत्तराखंड के चमोली में ग्लेशियर फट गया था और बाढ़ आ गई थी, वो जो बर्फ का टुकड़ा है वो टूट करके नदी में गिर गया था। इस तरीके की जानकारी अगर हमें पहले से मिल जाएगी तो दोस्तों यहाँ पर हम पहले से अलर्ट हो जाएंगे, हम पहले से उस गांव को खाली करा सक-, करा सकते थे। लेकिन अब जब NISAR अंतरिक्ष में पहुंच जाएगा तो हमें ऐसी चीज़ों की जानकारी पहले से मिल जाएगी। दोस्तों, ये यहाँ पर किसानों की बहुत ज़्यादा मदद कर पाएगा क्योंकि ये मृदा में होने वाले परिवर्तनों की जो जानकारी है वह हमें दे पाएगा। इसके माध्यम से इंफ्रास्ट्रक्चर मॉनिटरिंग में सहायता मिलेगी, कृषि में सुधार होगा। इसका मतलब है कि ये जो हमारा NISAR है, ये हमारी पृथ्वी में होने वाले जितने भी चेंजेस हैं, फिर चाहे वह हमारी सतह पर हो, फिर चाहे वह हमारे ओशंस के भीतर हो, उनके बारे में हमें बताएगा। यह हमें हमारी पृथ्वी के कोल्ड रीजन, यानी कि जो हमारे पोलार रीजन है जहाँ पर बर्फ जमी हुई है, उनके ग्लेशियर्स के बारे में जानकारी देगा। ये हमें हमारे स्थलीय पारिस्थितिकीय तंत्र के बारे में जानकारी देगा। तो दोस्तों, वास्तव में ये जो नासा और इसरो का बनाया गया सैटेलाइट है, यह मानवीय सभ्यता के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण साबित होगा। और जहाँ तक बात है भारत और अमेरिका के अंतर्राष्ट्रीय संबंधों की, तो इन्हें तो इस सैटेलाइट के निर्माण के माध्यम से मजबूती मिली ही है। दोस्तों, NISAR की निर्माण लागत इसरो के बजट से भी ज़्यादा है, लेकिन इसकी लागत में एक बहुत बड़ा हिस्सा उठाया है नासा ने। और दोस्तों, आप देख सकते हैं कि जैसे ही आप Unacademy Plus का सब्सक्रिप्शन लेते हैं तो यहाँ पे आपको एक रेफरल कोड, एक Discount कोड के लिए ऑप्शन मिलता है। और जैसे ही आप यहाँ पर APOORVA23 डालकर अप्लाई करते हैं तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे प्राइस कम हो चुके हैं।